हाँ तो भाई क्या हाल है आप सभी के? सभी अच्छे हैं? चलो, तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कि हमारा चैप्टर पंद्रह रनिंग में है और आज तो ये कंप्लीट नहीं हो पाएगा क्योंकि कल हम इसको पूरा ज़रूर कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि अब जो लास्ट में जो टॉपिक चलने वाले हैं चैप्टर पंद्रह में वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इससे पहले मैं आपको बात बता दूं कि लास्ट वीडियो में हमने दो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर के बारे में, सॉरी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात की, और वो टॉपिक क्या थे? एक तो था सीडीएनए, क्या था? सीडीएनए, और एक था जीनोमिक लाइब्रेरी, है ना। दोनों ही जो टॉपिक हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और अपने आप में दो नंबर का क्वेश्चन या एक नंबर के क्वेश्चन के रूप में आ सकते हैं। ठीक है भाई, हाँ, चूंकि हर साल ही इस चैप्टर से क्वेश्चन आना है, ये फिक्स है, पंद्रह से और सोलह से फिक्स है, इसमें से क्वेश्चन आना पंद्रह और सोलह में से ना बिल्कुल फिक्स है। तो चलो चैप्टर नाम, चैप्टर फिफ्टीन आनुवांशिकी अभियांत्रिकी। ठीक है भाई, ये हमारा चैप्टर है फिफ्टीन, शायद काफ़ी दिन हो गए इसको, सात आठ दिन है ना, चलो कोई बात नहीं, एक दो दिन कल हम इसको कंप्लीट कर लेंगे ना बिल्कुल। देखिए तो कल जैसे ही आपको पता है कि हमने बात की थी एक कंप्लीमेंट्री डीएनए यानी कि जिसको हम पूरक डीएनए कहते हैं, और एक हमने बात की जीनोमिक लाइब्रेरी की, है ना। तो वहां से आपको एक तो उनकी डेफिनेशन जरूर याद रखनी है कि सीडीएनए क्या है और जीनोमिक या जीनोम लाइब्रेरी या जीनोम क्या है या जीनोमिक लाइब्रेरी क्या है, दोनों ही अलग-अलग डेफिनेशन थी, है ना। तो हम उसको आराम से पढ़ सकते हैं। और उसके बाद कि इसका निर्माण कैसे किया जाता है उसके कुछ स्टेप थे जो बिल्कुल बायोटेक्नोलॉजी की जो हमने स्टेप की बात की थी उसी जैसे थे। ठीक है, तो आपको वहाँ शायद कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, हाँ चलिए तो आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट जो है उसमें एक पॉइंट और रह गया है और वो है आणविक प्रोब्स, जिनको हम मॉलिक्यूलर प्रोब्स बोल के चलते हैं, आणविक प्रोब्स। तो जब से ये बात चल रही थी प्रोब द्वारा संकरण कर पहचाना जाता है, प्रोब द्वारा संकरण कर पहचाना जाता है, ये क्या है प्रोब? ठीक है, तो देखते हैं पहले डेफिनेशन। ये आरएनए व डीएनए के ऐसे खंड होते हैं जो अपने पूरक आरएनए व पूरक डीएनए खंडों की पहचान करते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, पहला है आरएनए प्रोब्स, दूसरा है डीएनए प्रोब्स। ठीक है, नेक्स्ट है इनकी उपयोगिता। उपयोगिता में जैसे हम देखें सबसे पहले तो जीन अभियांत्रिकी विधि में, दूसरा है भोजन में उपस्थित प्रदूषक का पता लगाने में, अपराध व पैतृकता संबंधी मामलों में। चलिए भाई, ये एक छोटा सा टॉपिक था सीडीएनए और जीनोमिक लाइब्रेरी के बाद, जिसको हम बोलते हैं मॉलिक्यूलर प्रोब्स, यानी कि आणविक प्रोब्स। तो देखिए क्या होते हैं आणविक प्रोब्स। एक बहुत सिंपल सी मैं आपको बात बता दूं कि जो आणविक प्रोब्स होते हैं वो आरएनए और डीएनए के ही खंड होते हैं, आरएनए और डीएनए के ही खंड होते हैं, लेकिन वो ऐसे खंड होते हैं जो एक प्रकार से रेडियो एक्टिव होते हैं। कैसे होते हैं? रेडियो एक्टिव। अर्थात रेडियो एक्टिव पदार्थ की क्या विशेषता होती है कि यदि आप उसे यूवी रेज डालें अल्ट्रावायलेट रेज यदि आप उन पर डालें तो वो चमकते हैं, या प्रकाश किरण यदि आप किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ पर डालते हैं तो वो चमक उत्पन्न करते हैं, करते हैं ना। और उस चमक की वजह से ही हमें पता चल जाता है कि हमारा ये कौन सा आरएनए है, हमारा ये कौन सा डीएनए है, ठीक है। एक सिंपल मैं आपको बताऊं, देखो होता क्या है कि मान लीजिए हमें अपने डीएनए खंड को पहचानना है, ठीक है, तो हम अपने डीएनए खंड को पहले सिंगल कर लेते हैं, सिंगल, एकल रज्जु, क्योंकि हमारा जो कंप्लीमेंट्री डीएनए होता है वो सिंगल होता है, होता नहीं होता है ना। तो मान लीजिए हमारे सीडीएनए पर ये क्षारक्रम है एटीजीसी है भाई क्षारक्रम। चलिए अब हम क्या करते हैं, हम यदि हमें इसको पहचानना है कि हमारा डीएनए कौन सा है, तो हमें पता तो है कि हमारे डीएनए के अंदर ये एटीजीसी वाला क्षारक्रम है। ये सारे सिस्टम मैं अभी आपको और आगे क्लियर कर दूंगा जब हम मोस्ट हमारी यूनिट मोस्ट टॉपिक डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जब पढ़ेंगे तब, ठीक है। तो अभी आप एक बात समझो कि ये हमारा एक डीएनए है सिंगल स्ट्रैंड का, जिसके पास ये क्षारक्रम है एटीजीसी। तो हम क्या करते हैं, इस खंड को पहचानने के लिए कि हमारा काम का डीएनए कहाँ पे है या हमारा डीएनए किस स्थान पर है, तो हम क्या करते हैं, कुछ पूरक, कुछ कृत्रिम तरीके से रेडियो एक्टिव ऐसे खंड बना लेते हैं जो इनके पूरक हों। मतलब कैसे, जैसे इसमें क्षारक्रम एटीजीसी का है तो इसमें हम क्षारक्रम रख देंगे टीएसीजी। मेरी बात समझ में आ रही है? ये जो टीएसीजी है, इस डीएनए के पास जो ये टीएसीजी वाला क्षारक्रम है, ये इसके पूरक क्षारक्रम है, है कि नहीं? मतलब इससे ये जुड़ने की क्षमता रखता है, रखता है ना, है ना। मेरी बात समझ में नहीं आ रही क्या? ये एटीजीसी क्षारक्रम वाला आपका डीएनए है, ठीक है। और ये काम हम कब करते हैं, जब हमें डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करना हो, अपराधी की पहचान करना हो, तब ये काम आती है। डिटेल में आपको तभी समझाऊंगा जब मैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग विधि समझाऊंगा, है ना। पूरे 45-50 मिनट की अकेली डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है, उसको मैं कल आपको समझाऊंगा। आज ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाता, लेकिन मैंने इसको इसीलिए नहीं किया आज क्योंकि कल मैं स्पेशल आपको पूरी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग विधि समझाऊंगा बड़े ढंग से, ठीक है। हाँ, तो ये जो एटीजीसी डीएनए है, यदि इसके हम, अब देखो ये क्या कहता है कि ये आरएनए और डीएनए के खंड है। अच्छा ये डीएनए का खंड नहीं है क्या ये? टीएजीसी जो मैंने माना है है ना खंड, जो अपने पूरक आरएनए व पूरक डीएनए खंडों की पहचान करते हैं। अब भाई पहचान कैसे करेंगे? मान लीजिए मैंने टीएजीसी वाला आणविक प्रोब डाल दिया, ठीक है, तो ये क्या करेगा भाई, ये तो अपने संगत डीएनए के खंड से ही जुड़ेगा जिससे ये जुड़ सकता है। तो आप मुझे एक बात बताओ, ये इसी से तो जुड़ेगा भाई, इस वाले से जुड़ गया, डबल स्ट्रैंड हो गया। अब आप इस पर डालो यूवी रेज, डाली यूवी रेज तो होगा क्या कि आपका जो ये डीएनए खंड है टीएजीसी वाला, ये तो शाइनिंग उत्पन्न करेगा, चमकेगा नहीं चमकेगा, और जहां ये चमकेगा तो हमें पता चल जाएगा कि ये वाला जो डीएनए है ना वो हमारे काम का है, ठीक है, क्योंकि हमको पता था कि यह जो चमक रहा है वो हमारे काम के डीएनए से ही जुड़ेगा और किसी से जुड़ ही नहीं सकता। समझ में आ रही मेरी बात? तो इस प्रकार हम कुछ रेडियो एक्टिव डीएनए खंड बना के रखते हैं जिन्हें हम आणविक प्रोब्स बोलते हैं। तो आपको बात समझ में आ गई मॉलिक्यूलर प्रोब्स की कि क्या होते हैं आणविक प्रोब्स। बहुत सिंपल है, आप अपने दिमाग में ऐसे याद रखो कि हमने कुछ रेडियो एक्टिव डीएनए और आरएनए के खंड बना लिए है ना, और उन खंडों पे हमारे नाइट्रोजन क्षार हैं। अब जो नाइट्रोजन क्षार किसी दूसरे व्यक्ति का डीएनए या जिसकी पहचान करनी होती है उसका होता है, उससे जुड़ने वाले अपोजिट नाइट्रोजन क्षार के डीएनए या आरएनए खंड को हम डाल देते हैं, वो जुड़ जाता है, उस पर किरण डालते हैं तो वो चमकता है और बस पहचान लेते हैं। समझ में आ गई बात? तो ये होती है डेफिनेशन आणविक प्रोब्स की। क्या कि ऐसे आरएनए और डीएनए के खंड जो अपने पूरक आरएनए डीएनए को पहचाने उन्हें हम आणविक प्रोब्स कहते हैं। अब ये दो प्रकार के तो होंगे ही होंगे, यदि आरएनए की पहचान करनी है तो आरएनए प्रोब्स, डीएनए की करनी है तो डीएनए प्रोब्स, ठीक है। ये अलग क्यों? क्योंकि भाई आरएनए में थाइमिन के स्थान पर यूरेसिल होता है ना, है ना, तो उसमें यूरेसिल आएगा। मोस्ट वन बात इसकी उपयोगिता, ये उपयोगिता वाली जो बात है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पूछ लिया जाता है भाई कि आणविक प्रोब्स की कोई एक उपयोगिता बताओ, ऐसे क्वेश्चन आ चुके हैं बोर्ड एग्जाम में, है ना। तो उपयोगिता क्या है?
एक तो हम इनकी उपयोगिता करते हैं जीन अभियांत्रिकी विधि। अरे भाई जो ये विधि चल रही है उसमें काम में लेते हैं ना इसको। दूसरी बात कि भोजन में जो उपस्थित प्रदूषक होते हैं उनका पता लगाने में हम इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब कैसे करते हैं ये हमको भी नहीं पता। अरे भाई हर चीज़ थोड़ी ज़रूरी है ना। हाँ, तो प्रदूषक का पता लगाने में भी हम किसका प्रयोग करते हैं, डीएनए आरेख। करते कैसे हैं मैं आपको बता दूं कि मान लीजिए कोई भी भोजन है, है ना, तो उसमें जिस प्रकार का प्रदूषक है यदि हमें उसे पता लग जाए तो हम उस क्या करते हैं, उसके संगत डीएनए को बिल्कुल इसी प्रकार उसमें डालते हैं, वो उससे जुड़ जाता है, तो हमें पता चल जाता है कि ये खराब वाला डीएनए था, ठीक है। तो ऐसे हम उसका प्रदूषक का क्या लगाते हैं, पता लगाते हैं, केवल डीएनए के माध्यम से ही, क्योंकि भोजन में भी प्लांट सेल है तो उसका डीएनए काम में लेते हैं ना। अपराध और पैतृकता संबंधी मामलों में, क्योंकि इस विधि का मोस्टली प्रयोग हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में करेंगे, है ना। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का क्या काम होता है, एक तो अपराधी की पहचान करते हैं और पैतृकता संबंधी मामलों को सुलझाते हैं। पैतृक सं-, पैतृकता संबंधी मामले मतलब कि जैसे कुछ अपने अधिकार जताते हैं ना कि ये हमारा बच्चा है, ये हमारा बच्चा है ना, ऐसे। तो ये तीन इसकी उपयोगिता मैंने आपको लिखाई है, आप इनमें से कोई एक या दो याद कर लेना। किसकी, आणविक प्रोब्स की, ठीक है। तो ये हमारा एक टॉपिक कंप्लीट हुआ आणविक प्रोब्स, जो कि बहुत ही नॉर्मल है। चलिए अब इसके बाद आणविक प्रोब्स के बाद हम अपने इस चैप्टर के सबसे लास्ट के पार्ट पर चलते हैं। मैंने आपको बता दिया है कि इस चैप्टर में जो क्वेश्चन आने के चांसेज हैं वो लास्ट पार्ट से और स्टार्टिंग के जो हमारे फर्स्ट और सेकंड स्टेप हैं उनसे ही आएंगे, ठीक है। ये चीज़ें तो आपको बिल्कुल याद रख के ही चलनी है। एक तो पहला और दूसरा स्टेप, और याद है ना पहला और दूसरा स्टेप, वांछित जीन की पहचान व पृथक्करण वाला और क्लोनिंग वाहक का चयन। तो एक तो वहां से ज्यादा आने के चांसेज होते हैं क्वेश्चन के, और एक जो अब टॉपिक चलेगा वहां से क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांस होते हैं, ठीक है। यही टॉपिक आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ने हैं। चलिए, तो एक हेडिंग है क्लोनित जीनों के विश्लेषण की विधियां। आपको हेडिंग से बिल्कुल भी मतलब नहीं है, भूल जाओ क्या हेडिंग है, ठीक है, बिल्कुल भी कोई लेना देना नहीं है। आप तो इतनी बात समझो कि अब हम इस चैप्टर के इस लास्ट पार्ट में, इस लास्ट टॉपिक में हम कुछ ऐसी विधियां देखेंगे, ऐसी विधियां देखेंगे जो बहुत ही महत्वपूर्ण विधियां हैं। और मैं आपको अभी एक बात क्लियर कर देता हूं, क्या कि 37 चैप्टर जब मैंने आपको कराया था सैंतीसवां पार्ट, तो वहां एक टॉपिक था डीएनए फिंगरप्रिंटिंग वाला था। तब मैंने आपसे ये कहा था कि मैं इस विधि को डीएनए फिंगरप्रिंटिंग को अभी आपको नहीं समझाऊंगा, जब हम पंद्रहवें चैप्टर को करेंगे तब मैं आपको डीएनए फिंगरप्रिंटिंग समझाऊंगा, कहा था, है ना। तो एक बात मैं आपको बता दूं कि वहां मैंने वो क्यों नहीं समझाया और मैं यहां उसको क्यों समझा रहा हूं। तो पूरी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जो विधि है उसमें हम कुछ स्टेप वाइज कुछ विधियों का प्रयोग करते जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पंद्रहवें पाठ में भी जो टॉपिक हैं उन विधियों के वो अलग-अलग हैं, ठीक है। तो पहले मैं केवल डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के टॉपिक को छोड़कर जितनी भी विधि हैं उन विधियों की मैं आज बात करूंगा, ठीक है। समझ में आ गई बात? और फिर उनको जोड़कर आपको कल पूरी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग एक साथ समझाऊंगा, ठीक है, जिससे आपको कंप्लीटली डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का मामला क्लियर हो जाएगा। समझ में आ गई बात? हाँ, आप तो बिल्कुल फ्रेश माइंड करके इतना सोचो कि सर जो विधि बता रहे हैं वो विधि क्या है, ठीक है। कुछ मेथड की हम यहाँ पे बात करते हैं जो कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट विधियां हैं। तो भैया सबसे पहली विधि, बस अब आप अपने दिमाग को खोल दो ना, जेल वैद्युत कण संचलन या electrophoresis विधि। बस समझ लो भैया, रट जाओ हेडिंग है, रट लो। क्या है, बहुत अच्छी तरीके से अब ध्यान से आप समझो कि हम जो विधि पहली देख रहे हैं, हमें नहीं मतलब इसका लेना देना किससे है। बस इतना याद रखो, मैंने आपके सामने एक टॉपिक लिख दिया, एक विधि लिख दी, और उस विधि का नाम है जेल वैद्युत कण संचलन या electrophoresis विधि। समझ में आई मेरी बात? ठीक है, दिमाग में केवल इतनी ही बात याद रखो कि हम electrophoresis विधि के बारे में जान रहे हैं कि क्या है electrophoresis विधि। अब देखो, जेल का मतलब क्या होता है? कोई जेली समान पदार्थ, है ना। वैद्युत कण संचलन मतलब किसी विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से, बात समझो, जेल होगा और उसमें कोई विद्युत क्षेत्र होगा, उस विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से जो कोई कण हैं जो जेल में पड़े हुए हैं, उनका क्या होगा? मूवमेंट होगा, है ना। हेडिंग से कुछ कुछ बातें क्लियर हो रही हैं, समझ में आ रही मेरी बात? तो क्या है जेल वैद्युत कण संचलन? ये बहुत इंपॉर्टेंट विधि है, मैं आपको पूरी को बहुत अच्छे तरीके से समझाऊँगा, आप ध्यान से समझना। तो सबसे पहले मैं इसकी थ्योरी लिखता हूं। थ्योरी लिखने के बाद हम विद डायग्रामिकली इसको समझेंगे, ठीक है। चलिए तो देखिए, इस विधि में डीएनए खंडों को शुद्ध करके अलग किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, इस विधि में विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से ऋणात्मक आवेशित डीएनए खंडों को उनके आकार के आधार पर अलग किया जाता है।
इसमें दो प्रकार के जेल काम आते हैं, पहला एगारोज, दूसरा पॉली एक्रिलोमाइड। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, जेल में सूक्ष्म छिद्र होते हैं जो छलनी की भांति कार्य करते हैं। अतः जब इनमें विद्युत प्रवाहित की जाती है तो कुछ डीएनए खंड तेजी से आगे बढ़ते हैं व कुछ धीमी गति से बढ़ते हैं। ठीक है, इन्हें अभिरंजित कर करते हैं और यूवी प्रकाश में देखते हैं तो ये चमकीले नारंगी रंग की पट्टियों के रूप में दिखाई देते हैं। ठीक है, ये है electrophoresis की थ्योरी। ठीक है, चलिए अब इसको हम समझने की कोशिश करते हैं थ्योरी को। तो होता क्या है electrophoresis विधि, मैं आपको पहले एक बात बता देता हूं कि electrophoresis विधि का एक उद्देश्य ये होता है कि डीएनए खंड को आकार के आधार पर अलग करना, है ना। क्योंकि जब भी हम कोई, जैसे मैं आपको बता दूं कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जब हम करते हैं तो उसमें हमें एक छोटे डीएनए खंड की आवश्यकता होती है। मेरी बात समझ में आ रही है आपको, है ना। तो ये जो पूरी चीज़ जो जुड़ी हुई चीज़ है वो मैं आपको हालांकि कल क्लियर करूंगा, कल ही आपके और ये अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि क्या इनका कनेक्शन होता है। फिलहाल आप इसको एक बार समझो कि electrophoresis जो विधि होती है उस विधि का एक मुख्य काम ये होता है कि इस विधि से हम अपने डीएनए खंडों को, जिसे हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में या जेनेटिक इंजीनियरिंग में काम ले रहे हैं, उस डीएनए खंड को आकार के आधार पर अलग करने के लिए हम इस विधि को मुख्य रूप से काम में लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन तो आपका यही बन जाएगा कि electrophoresis विधि का मुख्य उद्देश्य है। तो आपका आंसर है डीएनए खंडों को आकार के आधार पर पहचानने या अलग करने के लिए हम electrophoresis विधि का प्रयोग करते हैं। नहीं आई बात समझ में? Electrophoresis विधि का उद्देश्य क्या है? केवल डीएनए खंडों को आकार के आधार पर अलग करना, यानी कि बड़े खंडों को अलग और छोटे खंडों को अलग, केवल यही उद्देश्य होता है electrophoresis विधि का। ठीक है, एक बार इसकी थ्योरी हम पढ़ के देखते हैं, फिर डायग्राम बना के हम इसको समझेंगे। तो देखिए, इस विधि में डीएनए खंडों को शुद्ध करके अलग किया जाता है, है ना। शुद्ध करके अलग करना मतलब बड़े अणु अलग, छोटे अणु अलग, डीएनए के वो भी। तो ये नेक्स्ट क्या कहता है कि इस विधि में विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से, कि जो ये electrophoresis विधि है इसमें विद्युत क्षेत्र होता है, मतलब एनोड और कैथोड रखते हैं, विद्युत हम प्रवाहित करते हैं। तो जिस प्रभाव से क्या होता है कि जो ऋणात्मक आवेशित डीएनए खंड होते हैं, आप जानते हैं सभी कि जो डीएनए होता है वो ऋणात्मक होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। लेकिन नेगेटिव चार्ज तो आपने सुना है, लेकिन रीजन क्या है उसका बताइए आप मुझे, रीजन क्या होता है? भाई डीएनए में ना फॉस्फेट होता है, क्या होता है? फॉस्फेट, फॉस्फोरस होता है। और जो फॉस्फेट होती है वो कैसी होती है? नेगेटिव चार्ज होती है, होती है ना। तो केवल फॉस्फेट की वजह से ही जो हमारा डीएनए अणु है वो नेगेटिव चार्ज होता है। समझ में आ गई बात? आप इसको भी याद रखना अपना, ड्यू टू फॉस्फेट हमारा जो डीएनए होता है कैसा होता है? नेगेटिव चार्ज होता है। किस वजह से? फॉस्फेट की वजह से। ठीक है, चलिए तो इस विधि में विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से जो ऋणात्मक आवेशित डीएनए खंड होते हैं उनको हम आकार के आधार पर क्या करते हैं, अलग करते हैं। तो ये इसका उद्देश्य है इस विधि का। ये उद्देश्य आपको समझ में आ गया, बहुत सिंपल है यार। देखो वैद्युत, यार विद्युत क्षेत्र, जेल, तो जेल भी होगा इसमें, ठीक है। तो विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से यदि हम ऋणावेशित, ऋणावेशित डीएनए खंडों को उनके आकार के आधार पर अलग कर देंगे तो उस विधि, उसमें कौन सी विधि काम ली जाएगी, electrophoresis. तो ये लाइन आपको समझ में आई कि नहीं आई? बहुत सिंपल है कि विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से ऋणावेशित डीएनए खंडों को उनके आकार के आधार पर अलग करना इस विधि का मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, अब वो ये कहता है कि इस विधि में दो प्रकार के जेल काम आते हैं। जेल किस विधि में, क्यों? अरे भाई डीएनए खंडों को अलग करने के लिए, डीएनए खंडों को अलग करने के लिए हम इस विधि में दो प्रकार के जेल काम में लेते हैं। या तो आप एगारोज जेल काम में लीजिए या पॉलीएक्रिलोमाइड जेल काम में लीजिए। ये नेचुरल जेल है, ये आर्टिफिशियल जेल है। तो जो एगारोज जेल है, आपने सुना होगा रेड एल्गी से इसको प्राप्त किया जाता है, यदि आपको इलेवेंथ क्लास की वो बात याद हो, जिसको मैंने अगार अगार नाम दिया था, ठीक है। एक लाल शैवाल जिलिडियम ग्रेसिलेरिया उसका नाम है, उस शैवाल से हम इस जेल को प्राप्त करते हैं, एगारोज जेल को। याद है ना आपको वो बात इलेवेंथ क्लास की, है ना। तो सुनिए, एगारोज जेल, क्योंकि इसका नाम जेल वैद्युत कण है, तो हम इस विधि में एक बात मानिए आप कि हम एगारोज जेल का प्रयोग कर रहे हैं और एगारोज जेल के माध्यम से हम विद्युत क्षेत्र देकर या करंट प्रवाहित कर अपने डीएनए खंडों को आकार के आधार पर अलग कर रहे हैं। यही electrophoresis है, है ना। अब नेक्स्ट, इससे हम कैसे करते हैं भाई कि जो ये जेल होता है इसमें सूक्ष्म छिद्र होते हैं। जो जेल है मान लीजिए एगारोज, तो इस जेल में छोटे-छोटे से छिद्र होते हैं जो छलनी की भांति काम करते हैं, जिनको हम आणविक छलनी बोल सकते हैं। आणविक छलनी का मतलब जिससे डीएनए छन जाए, ठीक है। तो जो छलनी की भांति कार्य करता है, अतः जब इनमें विद्युत प्रवाहित की जाती है, विद्युत प्रवाहित की जाती है तो जो डीएनए के खंड बड़े होते हैं जो डीएनए के खंड छोटे होते हैं वो तो तेजी से आगे बढ़ते हैं। भाई देखो, छोटे खंड हैं तो छिद्र इसमें होते हैं छोटे-छोटे, तो उन छिद्रों से वो बहुत तेज गति से बढ़ेंगे। लेकिन जो बड़े डीएनए खंड हैं वो कुछ छिद्रों से नहीं बाहर निकल पाएंगे, तो वो वहीं पर रह जाएंगे। तो नहीं आई बात समझ में? जेल में क्या है? छिद्र है, छिद्र। अब इसमें हम डीएनए कैसे डालते हैं? कुछ बड़े अणु भी हैं, कुछ छोटे अणु भी हैं, लेकिन हमको पता थोड़ी है कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, हमें तो बस छोटे को अलग करना था, है ना। तो एक बात आप देखिए, इस जेल में यदि हम विद्युत प्रवाहित कर दें तो जो हमारा डीएनए नेगेटिव चार्ज होता है वो पॉजिटिव की तरफ भागेगा, और पॉजिटिव की तरफ जो वो भागेगा तो उसे छिद्रों में से होकर निकलना पड़ेगा, तो है ना। तो जो छोटे डीएनए खंड है वो तो अपने आप आगे पहुंच जाएंगे और जो बड़े खंड है वो पीछे रह जाएंगे, है ना। और इसको हम क्या करते हैं, अभिरंजित कर देते हैं। एक पदार्थ होता है एथिडियम ब्रोमाइड, अभी NEET एग्जाम में पूछा गया है कि डीएनए खंडों को जेल विधि में किस रंजक से अभिरंजित करते हैं, तो वो है एथिडियम ब्रोमाइड। तो उनसे अभिरंजित कर देते हैं और जब इसको यूवी प्रकाश में देखते हैं तो वो चमकीले नारंगी रंग की पट्टियों के रूप में दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ये है जेल electrophoresis. अब मैं इसका एक डायग्राम बनाता हूं, तब आपको इसको बिल्कुल क्लियर समझ आऊंगा। ध्यान से आप मेरी बात को समझो। अब ये थ्योरी भी आपको तभी समझ में आ जाएगी पूरी, टेंशन मत लो आप, ठीक है। देखिए भाई, ये मान लेते हैं एक बेड है, बेड, और इस बेड में है भैया जेल। बात को जरा ध्यान से समझो आप। ये पूरे में है एगारोज जेल, है ना, और इसमें क्या होता है, कुछ खांचें होती हैं, ऐसे ये खांचे हैं, ठीक है। और इधर हम क्या करते हैं, यहां पे हम लगाते हैं कैथोड, है ना, इधर होती है हमारी एनोड। मान लीजिए इधर नेगेटिव चार्ज और यहां पे हमारे पड़े हुए हैं डीएनए, क्या है भाई? डीएनए इन खांचों में, ठीक है। इसको हम जो भी आप जानते हैं प्लस माइनस जो भी है उससे हम बैटरी से जोड़ देते हैं। मान लीजिए बैटरी जुड़ी हुई है प्लस माइनस, ठीक है, समझ में आ गई बात। हाँ, अब देखो भाई क्या होता है कि ये जो एक विधि है ये पूरी electrophoresis एक विधि है, है ना। तो ये एक प्लेट होती है और उस प्लेट में जेल भरा हुआ होता है। मान लीजिए ये जो भरा हुआ है वो एगारोज जेल है। कौन सा जेल है? एगारोज जेल है। तो इस एगारोज जेल में इधर की साइड में कुछ खांचें होती हैं, खांच, और उन खांचों में हम डाल देते हैं अपने डीएनए अणुओं को, है ना। अब जो डीएनए अणु हैं, कुछ डीएनए अणु बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं। अब ये बड़े और छोटे का क्या मतलब होता है मैं अभी आपको बता देता हूं। देखो क्या होता है कि मान लीजिए हमारे पास गुणसूत्र होते हैं, छियालीस गुणसूत्र होते हैं, है ना। तो गुणसूत्र एक का कुछ डीएनए खंड जिसमें पांच नाइट्रोजन क्षार थे ऐसे, है ना, तो इसमें ये ऐसे पांच पॉइंट हैं। दूसरा गुणसूत्र था उसमें मान लीजिए दो हैं, तीसरा गुणसूत्र उसमें मान लीजिए सात हैं। समझ में आ रही मेरी बात? कोई नाइट्रोजन क्षार, है ना, तो इस प्रकार थे। अभी मैं इसको एक सिस्टम और आपको बताऊंगा जब मैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कराऊंगा। अभी आप इतना समझो कि आपके पास कुछ ऐसे डीएनए खंड हैं जो आकार के आधार पर अलग-अलग हैं, कुछ बड़े खंड, कुछ उससे छोटे, कुछ उससे छोटे, मतलब ऐसे हैं डीएनए खंड, है ना। तो हम क्या करते हैं, इन खांचों में अपने उन सभी डीएनए खंडों को डाल देते हैं। बड़े बड़े से बड़े, छोटे, मीडियम साइज के सारे जो डीएनए खंड हैं हम उनको इसमें डाल देते हैं। डाल दिया भाई, कहाँ पे? इन खांचों में। हमारा उद्देश्य क्या है? हमारा उद्देश्य ये होता है कि जितना छोटा डीएनए खंड हमें मिले वो हमारे प्रैक्टिकल के लिए, या मैं कहूँ मोस्टली डीएनए फिंगरप्रिंटिंग विधि के लिए बहुत उपयुक्त होता है। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो हमारा electrophoresis विधि करने का उद्देश्य क्या है कि किस प्रकार हम अपने छोटे डीएनए खंड को पहचानें, यही हमारा उद्देश्य है। सिंपल सी बात है। चलिए तो इस खांचों में हमने अपने डीएनए को डाल दिया, यहाँ तक कोई दिक्कत, ऐसे इसको अरेंज कर दिया। जब आप इसमें विद्युत प्रवाहित करेंगे तो एक बात आप मुझे बताओ, ये नेगेटिव आयन है डीएनए, और जब आप इसमें लाइट या करंट प्रवाहित करेंगे तो आप मुझे बताओ ये पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होंगे कि नहीं होंगे। एक सिंपल सी बात मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं, आप फिजिक्स पढ़ते हैं, आप सभी जानते हैं, है ना, सिंपल सी बात है ना। देखो ये डीएनए खंड पड़े हुए हैं, यहाँ पे पड़े हुए हैं डीएनए खंड। जब आप इसमें करंट प्रोवाइड करेंगे, करंट, तो इस विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से जो हमारे डीएनए खंड हैं वो कैथोड या मैं कहूं पॉजिटिव आयन की तरफ भागेंगे नहीं भागेंगे? भागेंगे। यदि ये पॉजिटिव की तरफ भागते हैं तो भाई हमने तो यहां एगारोज जेल बिछा रखा है। क्या बिछा रखा है? एगारोज जेल बिछा रखा है। एगारोज जेल में क्या है? इस प्रकार के छोटे-छोटे छिद्र हैं। क्या है एगारोज जेल में? छोटे-छोटे छिद्र हैं, है ना, सिंपल सी बात है। तो ये जो डीएनए है जैसे ही पॉजिटिव आयन की तरफ भागेंगे तो इन्हें कहां से निकलना होगा? इन छोटे छिद्रों से। समझ में आ रही धीरे धीरे बात? क्योंकि ये जेल है पूरा एगारोज, जिसमें क्या है, छिद्र है, तो वो किसकी तरह काम करेगा? एक आणविक छलनी की तरह काम करेगा, ठीक है। तो पूरे में छिद्र ही छिद्र है। तो जो डीएनए अणु छोटा होगा, सबसे छोटा, आप यार इतने तो समझदार हैं कि जो डीएनए अणु सबसे छोटा होगा वो सबसे आगे होगा, नहीं होगा क्या आगे, है ना। जो मीडियम साइज है वो थोड़े पीछे होंगे, होंगे ना, और जो सबसे बड़ा डीएनए खंड होगा वो सबसे पीछे पीछे ही रह जाएगा। समझ में आ रही मेरी बात, है ना? मतलब ये भागेंगे। तो एक बात आप मुझे बताओ कि जो सबसे छोटा डीएनए खंड होगा वो सबसे तेज गति से भागेगा नहीं भागे? क्यों? क्योंकि उसका द्रव्यमान कम है, वजन उसका कम है और वो उसका साइज छोटा है, तो हर छोटे से छोटे छिद्र में से वो जल्दी से निकल के आगे पहुंचेगा। भाई इनमें दौड़ मची हुई है पॉजिटिव तक पहुंचने के लिए, तो सबसे आगे कौन सा डीएनए खंड होगा? जो सबसे छोटा होगा। यार कितनी सिंपल सी तो बात है, ठीक है। हाँ, तो अब ये देखो, अब हमने इसमें क्या किया, अब इतना तो हमें पता चल गया कि जो डीएनए खंड छोटा होगा वो सबसे आगे होगा। अब हम इसमें क्या करते हैं, एक अभिरंजक डालते हैं, Ethidium bromide, E T H B R, ethidium bromide, ये एक अभिरंजक है जो इनको रंग देता है, है ना। रंग दिया, अब ये जो डीएनए खंड हैं वो रंगे हुए डीएनए खंड हैं, और जब हम इन पर यूवी रेज डालते हैं तो ये चमकते हैं। मतलब जब ये छनकर जाएंगे तो समान लंबाई के बैंड बना देंगे, जैसे इसकी लंबाई का अलग बैंड, इसका अलग बैंड, इसका अलग बैंड, और जब इस पर यूवी रेज डालेंगे तो ये चमक उत्पन्न करेंगे। तो जो डीएनए खंड छोटा होगा वो सबसे छोटी चमक उत्पन्न करेगा। यार इनमें ये लाइटिंग सिस्टम मानो, है ना, तो ये थोड़ा सा ही चमकेगा, यहाँ से यहाँ तक की लंबाई दिखेगी, इसकी इतनी बड़ी लंबाई दिखेगी, जब ये चमकेगा तो इसकी इतनी बड़ी लंबाई दिखाएगी। तो एथिडियम ब्रोमाइड की वजह से ये चमकते हैं, तो हमें पता चल जाता है कि हमारे डीएनए खंड कौन सा काम का है या कौन से डीएनए खंड हमारे छोटे हैं। तो जब उनमें चमक से पता चला तो क्या देखा गया कि जो डीएनए खंड थे वो सबसे आगे थे छोटे वाले, ठीक है। तो ये है हमारी electrophoresis विधि। समझ में आई बात नहीं आई electrophoresis की? बहुत ही सिंपल सी विधि है भाई electrophoresis की, ठीक है। हाँ, यदि आप इसको ढंग से पढ़ना चाहें तो ठीक है। तो ये है electrophoresis विधि। समझ में आ गई आपको बात? बहुत ही सिंपल है। देखो एक बार फ्रेश माइंड से आप सोचो, देखो कैसे डीएनए खंड लिए जो कि नेगेटिव आयन होते हैं, एगारोज जेल लिया और एगारोज जेल का एक हमने बेड शीट बनाई, उसमें हमने अपने डीएनए खंड डाले और जब इसमें हम विद्युत क्षेत्र पर विद्युत प्रवाहित करते हैं तो जो डीएनए नेगेटिव आयन होते हैं वो पॉजिटिव की तरफ भागते हैं। चूँकि हमें पता है कि हमारा जेल छलनी की भांति है, तो जो डीएनए खंड छोटे हैं वो तो आगे रहेंगे और जो बड़े खंड हैं वो पीछे रहेंगे। बस इनको अभिरंजित कर पहचान लिया जाता है कि कौन से छोटे हैं कौन से बड़े हैं, ठीक है। तो इसका उद्देश्य डीएनए खंडों को केवल आकार के आधार पर अलग करना, ठीक है भाई। <coughs> तो ये है हमारी फर्स्ट विधि जेल electrophoresis, ठीक है। दूसरी विधि, सेकंड जो विधि है वो है ब्लॉटिंग तकनीक। क्या है? ब्लॉटिंग तकनीक। तो क्या है ब्लॉटिंग तकनीक? देखिए, इस विधि में डीएनए खंडों को एगारोज जेल से निकालकर नाइट्रोसेलुलोज की झिल्ली पर स्थानांतरित कर दिया जाता है। फिर डीएनए प्रोब्स संकरण द्वारा पहचाना जाता है। इसे ब्लॉटिंग तकनीक कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, डीएनए को नाइट्रोसेलुलोज झिल्ली पर स्थानांतरित करना सदर्न ब्लॉटिंग कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, आरएनए खंडों को अमीनो बेंजाइल, चलो इसको छोड़ो, इसको भी मैं कल ही आपको बताऊंगा ना, क्योंकि फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसको टाइम लगेगा बताने में ना, समझ रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, यहां से आप देखो ब्लॉटिंग तकनीक। तो ब्लॉटिंग तकनीक क्या है? पहली विधि हमने कौन सी देखी? Electrophoresis. क्लियर। अब हम दूसरी विधि देख रहे हैं जिसको हम बोलते हैं ब्लॉटिंग तकनीक। क्या बोलते हैं? ब्लॉटिंग तकनीक। तो क्या है ब्लॉटिंग तकनीक? देखिए कि इस विधि में डीएनए खंडों को एगारोज जेल से निकालकर, अभी जो आपके जो आपने पहली विधि की थी उस एगारोज जेल में आपके डीएनए खंड पड़े हुए हैं, पड़े हुए ना, तो यदि हम उन डीएनए खंडों को एगारोज जेल से निकालकर एक नाइट्रोसेलुलोज की झिल्ली पर फिक्स कर दें, स्थानांतरित कर दें उन डीएनए खंडों को जो आपके एगारोज जेल पे थे अभी, ठीक है, तो फिर इन्हें डीएनए प्रोब्स संकरण द्वारा पहचान लिया जाए, तो इस विधि को हम क्या बोलते हैं? ब्लॉटिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ब्लॉटिंग। नहीं आई बात समझ में ब्लॉटिंग की? एक बहुत सिंपल है, देखो समझो। <clears throat> अभी आपने जेल विद्युत विधि की थी, है ना, तो उसमें डीएनए खंड पड़े हुए हैं, पड़े हुए हैं। तो यदि आप एक नाइट्रोसेलुलोज की झिल्ली लें, झिल्ली मतलब जैसे आपके एक्स्ट्रा वगैरह करते हैं ना, ऐसी एक झिल्ली होती है, सीट होती है ना, तो उस सीट को आप उस एगारोज जेल पर रख दें, तो एगारोज जेल के जो डीएनए हैं वो इस झिल्ली पर चिपक जाते हैं। बस यदि इसी विधि को ब्लॉटिंग बोलेंगे आप। क्या बोलेंगे? ब्लॉटिंग। नहीं आई बात समझ में? बहुत सिंपल है, केवल कि एक नाइट्रोसेलुलोज की झिल्ली पर यदि आप एगारोज जेल से डीएनए खंडों को निकालकर उस पर चिपका दें तो बस उसी विधि को हम ब्लॉटिंग तकनीक कहते हैं। कितनी सिंपल विधि है ब्लॉटिंग, ठीक है, कि अभी जो आपका एगारोज जेल वाला बेड था उस पर ऐसे छप छापा मारो और बस हटा लो, तो जो डीएनए एगारोज जेल पे थे ना वो कहाँ चिपक जाएंगे? नाइट्रोसेलुलोज झिल्ली पर। तो बस इसी को हम क्या बोलेंगे? <clears throat> ब्लॉटिंग तकनीक बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ब्लॉटिंग तकनीक बोलेंगे, ठीक है। समझ में आ गई बात ब्लॉटिंग तकनीक की, क्या है ब्लॉटिंग तकनीक, है ना, बहुत सिंपल है। अब एक बात और समझो कि ये जो ब्लॉटिंग तकनीक अभी हमने की है डीएनए खंड वाली, इसे हम बोलते हैं सदर्न ब्लॉटिंग। क्या बोलते हैं? सदर्न ब्लॉटिंग तकनीक। तो क्या है, एक सदर्न नाम के वैज्ञानिक थे, सदर्न नाम के वैज्ञानिक ने क्या किया कि जो डीएनए थे उनको एगारोज जेल से नाइट्रोसेलुलोज की झिल्ली पर लाए, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? सदर्न ब्लॉटिंग तकनीक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सदर्न ब्लॉटिंग तकनीक बोलते हैं। तो आपको बात समझ में आ गई सदर्न ब्लॉटिंग तकनीक की। बहुत सिंपल कि डीएनए खंडों को यदि हम एगारोज जेल से नाइट्रोसेलुलोज की झिल्ली पर ट्रांसफर कर दें तो इस विधि को हम सदर्न ब्लॉटिंग तकनीक कहते हैं, ठीक है, बात समझ में आ रही मेरी? तो क्या है सदर्न ब्लॉटिंग तकनीक, ये आप बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए <clears throat> तो आपको सदर्न ब्लॉटिंग पता चल गया। अब यहीं पर दो प्रकार की और ब्लॉटिंग है, उसकी भी हम परिभाषा चलो देख ही लेते हैं। देखिए नेक्स्ट पॉइंट, हाँ, आरएनए खंडों को नाइट्रोसेलुलोज झिल्ली के स्थान पर अमीनो बेंजाइल ऑक्सीमिथाइल, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं ओबीएम, पत्र पर स्थानांतरित किया जाए तो इसे नदर्न ब्लॉटिंग कहते हैं। एक लास्ट पॉइंट है, यदि प्रोटीन को नाइलॉन झिल्ली पर उद्भासित कर उसकी पहचान की जाए तो इसे वेस्टर्न ब्लॉटिंग तकनीक कहते हैं। देखिए भाई, ध्यान से आप मेरी बात को समझो <clears throat> कि जो ब्लॉटिंग तकनीक है, यहाँ पर मैं तीन ब्लॉटिंग तकनीक की बात करता हूँ। एक तो है सदर्न, एक है नदर्न और एक है वेस्टर्न ब्लॉटिंग। एक बहुत सिंपल है कि यदि आप एगारोज जेल से डीएनए खंडों को फिक्स कर रहे हैं नाइट्रोसेलुलोज पर तो तो वो सदर्न है, है ना। यदि आप एगारोज जेल से आरएनए खंडों को नाइट्रोसेलुलोज के स्थान पर ओबीएम पर स्थानांतरित कर रहे हैं तो इससे नदर्न बोलते हैं। देखो कितनी सिंपल है यार, है ना। केवल डीएनए की जगह पर आप किसको करें, आरएनए को, किस पर, ओबीएम पर, तो इस विधि को आप क्या बोलेंगे, नदर्न ब्लॉटिंग बोलेंगे। लास्ट क्या है, यदि हम डीएनए और आरएनए को छोड़कर प्रोटीन को अलग करें और प्रोटीन को पहचानें, और वो भी किस पर, एक नाइलॉन की झिल्ली पर या नाइट्रोसेलुलोज झिल्ली ले सकते हैं। तो एक सिंपल सी बात है, यदि आप नाइट्रोसेलुलोज की झिल्ली पर प्रोटीन को स्थानांतरित कर रहे हैं एगारोज जेल से तो तो है वेस्टर्न ब्लॉट तकनीक। यदि आप डीएनए खंडों को ले रहे हैं तो तो है सदर, तो है सदर्न ब्लॉटिंग। और यदि आप आरएनए खंडों को ओबीएम पर स्थानांतरित कर रहे हैं एगारोज जेल से तो इस विधि को बोलेंगे नदर्न ब्लॉटिंग तकनीक। ठीक है, तो ये तीन प्रकार की ब्लॉटिंग तकनीक की डेफिनेशन आपको याद हो जाएगी। ठीक है, तो ये है हमारी दूसरी विधि जिसको हम क्या बोलते हैं, ब्लॉटिंग तकनीक बोलते हैं। तो बताओ क्या दिक्कत है आपको इन ब्लॉटिंग तकनीक में, याद हो जाएंगी आराम से।
कोई दिक्कत वाली यहाँ पे बात नहीं है बिल्कुल भी, है ना, बहुत ही सिंपल है। समझ में आ रही मेरी बात? क्या है ब्लॉटिंग तकनीक? एक सिंपल, एक फ्रेश दिमाग से आप सोचो कि भाई एगारोज जेल पर यदि हमारे डीएनए कण पड़े हुए हैं और यदि हम उन डीएनए कणों को नाइट्रोसेलुलोज की झिल्ली पर ले दें तो तो है सदर्न, है ना। यदि एगारोज जेल में आरएनए खंड पड़े हुए हैं और उन्हें हम ओबीएम पत्र पर ट्रांसफर करें, वो है नदर्न, क्लियर। और यदि एगारोज जेल पर प्रोटीन है और उसे हम नाइट्रोसेलुलोज या नायलॉन झिल्ली पर लें तो वो है वेस्टर्न ब्लॉट। क्या दिक्कत है इसमें, ठीक है। तो ये हमारी दो इंपॉर्टेंट विधि आज आपने पढ़ी, तो इनको ढंग से पढ़ना और कल हम अपने इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो बाकी बातें करेंगे अब कल।